दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel bihar gk tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग समान विज्ञान के अंतर्गत भौतिक विज्ञान के पहले चैप्टर मात्रक या इकाई के बारे में इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा channel bihar gk tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में सबसे पहले हम लोग इसके नोट्स को पढ़ेंगे। तो आइए नोट्स को पढ़ते हैं। किसी भी भौतिक राशि को मापने के लिए उस राशि के एक निश्चित परिमाण को मानक मान लेते हैं तथा इस मात्रक को कोई नाम दे देते हैं। इसी को उस राशि का मात्रक कहते हैं। भौतिक राशियों के मापन के लिए निम्नलिखित चार पद्धतियां प्रचलित है। पहली पद्धति है सीजीएस पद्धति। इस पद्धति में लंबाई, द्रव्यमान तथा समय के मात्रक क्रमशः सेंटीमीटर, ग्राम तथा सेकेंड होते हैं, इसलिए इसे सेंटीमीटर, ग्राम, सेकेंड या सीजीएस पद्धति कहते हैं। इसे फ्रेंच या मीट्रिक पद्धति भी कहते हैं। नोट: यांत्रिकी में आने वाली सभी भौतिक राशियों को लंबाई, द्रव्यमान तथा समय के मात्रकों में व्यक्त किया जाता है। इन तीनों राशियों के मात्रक एक दूसरे से पूर्णतया स्वतंत्र हैं तथा इनमें से किसी एक को किसी अन्य मात्रक में बदला अथवा उससे संबंधित नहीं किया जा सकता। अतः इन राशियों को मूल राशियां कहते हैं तथा इनके मात्रकों को मूल मात्रक कहते हैं। अब दूसरा है एफ पी एस पद्धति। इसे ब्रिटिश पद्धति भी कहते हैं। इस पद्धति में लंबाई, द्रव्यमान और समय के मात्रक क्रमशः फुट, पाउंड और सेकेंड होते हैं। वहीं तीसरा है एम के एस पद्धति। इस पद्धति में लंबाई, द्रव्यमान और समय के मात्रक क्रमशः मीटर, किलोग्राम एवं सेकेंड होते हैं। और चौथा है एस आई पद्धति। वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में जिनेवा में अंतर्राष्ट्रीय मापतौल के महाधिवेशन में इस पद्धति को स्वीकार किया गया। वर्तमान में इसी पद्धति का प्रयोग किया जाता है। इस पद्धति में सात मूल मात्रक होते हैं। तो आइए चलिए जानते हैं कौन-कौन से वे सात मूल मात्रक हैं। तो वे हैं लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप, विद्युत धारा, ज्योति तीव्रता और पदार्थ का परिमाण।
जिसमें लंबाई का एसआई मात्रक मीटर होता है, जिसे संकेत में हम लोग स्मॉल एम लिखते हैं। वहीं द्रव्यमान का एसआई मात्रक किलोग्राम होता है, जिसका संकेत केजी होता है। वहीं समय का एसआई मात्रक सेकेंड होता है, जिसका संकेत स्मॉल एस होता है। ताप का एसआई मात्रक केल्विन, जिसका संकेत कैपिटल के है। वहीं विद्युत धारा का एसआई मात्रक एम्पियर होता है, जिसे कैपिटल ए के द्वारा डिनोट करते हैं। वहीं ज्योति तीव्रता का एसआई मात्रक कैंडेला होता है, जिसका ऐसा सॉरी संकेत सी डी होता है और पदार्थ का परिमाण मोल होता है। वहीं इसका संकेत एम ओ एल लिखा जाता है। अब आइए चलते हैं आगे बढ़ते हैं। स्पष्ट है कि उपरोक्त सात मूल राशियों लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप, विद्युत धारा, ज्योति तीव्रता तथा पदार्थ का परिमाण के मात्रकों पर आधारित मात्रक पद्धति को अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति कहते हैं। आगे है मीटर की परिभाषा। नई परिभाषा के तहत एक मीटर वह दूरी है जो निर्वात में प्रकाश की किरण सेकेंड के एक बटा दो नौ नौ सात नौ दो चार पाँच आठवें हिस्से में तय करती है। वहीं आगे है किलोग्राम की परिभाषा। एक किलोग्राम पेरिस में रखे प्लेटिनम इरेडियम के एक विशेष टुकड़े का द्रव्यमान माना गया है। व्यवहार में एक किलोग्राम चार डिग्री सेल्सियस के एक लीटर जल का द्रव्यमान होता है। हालाँकि मई 2019 से भारत सहित विश्व के 101 देशों ने किलोग्राम की नई परिभाषा को अपना लिया है। अब एक किलोग्राम को प्लांक नियतांक के आधार पर मापा जाएगा। नेक्स्ट है सेकेंड की परिभाषा। एक सेकेंड वह समय अंतराल है जिसमें परमाणु घड़ी में सीजियम 133 परमाणु नौ एक नौ दो छः तीन एक सात सात जीरो बार कंपन करता है। नेक्स्ट है एम्पियर की परिभाषा। एक एम्पियर विद्युत धारा वह धारा है जो निर्वात में एक मीटर की दूरी पर स्थित दो सीधे अनंत लंबाई के समांतर तारों में प्रवाहित होने पर प्रत्येक तार की प्रति मीटर लंबाई पर तारों के बीच दो गुना दस पावर माइनस सात न्यूटन का बल उत्पन्न करती है। मई 2019 से अंगीकृत नई परिभाषा के तहत एम्पियर मूल विद्युत आवेश के आधार पर परिभाषित किया जाएगा।
नेक्स्ट है केल्विन की परिभाषा। एक केल्विन जल के त्रिक बिंदु अर्थात ट्रिपल पॉइंट के ऊष्मागतिक ताप का एक बटा दो सौ तिहत्तर दशमलव एक छवा भाग है। मई 2019 से अंगीकृत नई परिभाषा के तहत केल्विन को बोल्ट्जमैन नियतांक द्वारा परिभाषित किया जाएगा। आगे है कैंडेला की परिभाषा। किसी निश्चित दिशा में किसी प्रकाश स्रोत की ज्योति तीव्रता एक कैंडेला तब कही जाती है जब वह स्रोत उस दिशा में 540 गुना 10 पर पावर 12 हर्ट्ज आवृत्ति तथा एक बटा छः सौ तिरासी वाट प्रति स्टेरेडियन तीव्रता का एक वर्णीय प्रकाश उत्सर्जित करता हो। अब आगे है भौतिक राशि और दूसरी तरफ है व्युत्पन्न मात्रक अर्थात आयन सॉरी आयतन का मात्रक होता है मीटर क्यूब। इसे आप कैसे बनाएंगे तो आयन का फॉर्मूला हो सॉरी आयतन का फॉर्मूला होता है लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई। इसे आप लिख सकते हैं लंबाई को मीटर में, चौड़ाई को मीटर में और ऊंचाई को भी मीटर में। जब तीनों को गुना करेंगे तो क्या होगा, मीटर क्यूब। वहीं घनत्व का व्युत्पन्न मात्रक मीटर सॉरी किलोग्राम मीटर प्रति मीटर क्यूब होता है। घनत्व का व्युत्पन्न मात्रक किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब होता है। यह भी ठीक उसी प्रकार है कि द्रव्यमान को केजी में डिनोट करेंगे और आयतन को मीटर क्यूब में, तो यहाँ से हो गया किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब। ऐसे ही सभी व्युत्पन्न मात्रक निकलते हैं। आगे है तीसरा वेग, जिसका व्युत्पन्न मात्रक मीटर प्रति सेकेंड होता है। चौथा है त्वरण। त्वरण का व्युत्पन्न मात्रक मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है। पांचवा है बल। बल का व्युत्पन्न मात्रक किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है, इसे न्यूटन भी कहते हैं। आगे है कार्य। कार्य का मात्रक न्यूटन गुना मीटर होता है, इसे जूल भी कहते हैं। वहीं शक्ति का मात्रक जूल प्रति सेकेंड होता है, इसे वाट भी कहते हैं। नेक्स्ट है समतल कोण, जिसका व्युत्पन्न मात्रक रेडियन होता है। और आगे है धन कोण, जिसका व्युत्पन्न मात्रक स्टेरेडियन होता है, जिसे एस आर द्वारा डिनोट किया जाता है। अब आगे है मोल की परिभाषा। एक मोल किसी पदार्थ की वह मात्रा है जिसमें उस पदार्थ के अवयवों की संख्या कार्बन 12 के जीरो दशमलव जीरो एक दो किलोग्राम में परमाणुओं की संख्या के बराबर है। मई 2019 से अंगीकृत नई परिभाषा के तहत मोल को एवोगाड्रो नियतांक द्वारा परिभाषित किया जाएगा। आगे है व्युत्पन्न मात्रक। लंबाई, द्रव्यमान, समय, विद्युत धारा, ताप, ज्योति तीव्रता तथा पदार्थ के परिमाण के अतिरिक्त अन्य सभी भौतिक राशियों के मात्रक एक अथवा अधिक मूल मात्रकों पर उपयुक्त घातें लगाकर प्राप्त किए जाते हैं। ऐसे मात्रकों को व्युत्पन्न मात्रक कहते हैं। अब है प्रश्न कोश। तो आइए चलते हैं इसके पहले प्रश्न को देखते हैं। तो पहला प्रश्न है, शक्ति का मात्रक है, तो इसका उत्तर है वाट। इसे आप याद कैसे रखेंगे? तो जब किसी को शक्ति मिलती है या यदि आपको शक्ति मिल जाएगी तो क्या करोगे आप? दुश्मनों का वाट लगा दोगे। तो इसे याद रहेगा शक्ति का मात्रक वाट होता है। भौतिकी में शक्ति या विद्युत शक्ति वह दर है जिस पर कोई कार्य किया जाता है या ऊर्जा संचित होता है। शक्ति का फॉर्मूला होता है कार्य बटा समय। शक्ति का एसआई मात्रक वाट है जो जूल प्रति सेकेंड के बराबर होता है। अगला प्रश्न है, विद्युत शक्ति की इकाई है, तो इसका उत्तर है वाट। अगला प्रश्न है, बल का मात्रक क्या है? तो इसका उत्तर है न्यूटन। इसे आप कैसे याद रखेंगे? तो इसे याद करने का ट्रिक है बल। यदि आपके पास बल है तो आपको कितना भी टन का सामान दे दिया जाए तो आप उसे उठा लोगे। यदि आपके पास बहुत ज़्यादा बल है तो आपको कितना भी टन का बोरा दे दिया जाए तो आप उसे उठा लोगे। बल अर्थात फोर्स का एसआई मात्रक न्यूटन या किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है। बल बराबर द्रव्यमान गुने त्वरण। किसी वस्तु पर लगा बल वस्तु के द्रव्यमान तथा उसमें उत्पन्न त्वरण के गुणनफल के बराबर होता है। अगला प्रश्न है, कार्य का मात्रक। कार्य का मात्रक जूल होता है। जब किसी वस्तु पर बल लगाकर विस्थापन उत्पन्न किया जाता है तो बल द्वारा किया गया कार्य बल तथा बल की दिशा में विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है। कार्य एक अदिश राशि है। इसका मात्रक न्यूटन मीटर है जिसे जूल कहते हैं। जूल ऊर्जा का भी मात्रक है। अब अगला प्रश्न है, आवृत्ति को मापा जाता है तो इसका उत्तर है हर्ट्ज में। आवृत्ति का एसआई मात्रक हर्ट्ज होता है। एक सामान्य मनुष्य 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज आवृत्ति की ध्वनि को सुन सकने में सक्षम होता है। अगला प्रश्न है, हर्ट्ज में क्या मापा जाता है? तो इसका उत्तर है आवृत्ति।
अगला प्रश्न है, चालक की वैद्युत प्रतिरोधकता की इकाई क्या है? तो ये स्टार मार्क्स है। तो आइए चलते हैं इसके विस्तार को पढ़ते हैं। किसी पदार्थ की भौत सॉरी वैद्युत प्रतिरोधकता से उस पदार्थ द्वारा विद्युत धारा के प्रवाह का विरोध करने की क्षमता का पता चलता है। कम प्रतिरोधकता वाले पदार्थ आसानी से विद्युत आवेश को चलते चलने देते हैं। इसकी एसआई इकाई ओम मीटर है। वैद्युत प्रतिरोधकता बराबर आर इंटू ए बटा एल होता है, जहां आर पदार्थ का विद्युत प्रतिरोध ओम में, एल पदार्थ के टुकड़े की धारा की दिशा में लंबाई मीटर में, ए धारा की दिशा में लंबवत पदार्थ का क्षेत्रफल वर्ग मीटर में। दिए गए विकल्पों में फराड या फैराड धारिता का वोल्ट वैद्युत विभवांतर का एम्पियर विद्युत धारा का तथा ओम विद्युत प्रतिरोध का मात्रक है। आगे है प्रकाश वर्ष इकाई है, तो इसका उत्तर है दूरी की। प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी को एक प्रकाश वर्ष कहते हैं। एक प्रकाश वर्ष बराबर नौ गुण नौ दशमलव चार छः गुना दस पर पावर पंद्रह मीटर। अगला है प्रकाश वर्ष होता है, तो इसका उत्तर है सी, अर्थात प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी। अगला प्रश्न है प्रकाश वर्ष निम्नलिखित की इकाई है किसकी, तो इसका उत्तर है दूरी की। अगला प्रश्न है प्रकाश वर्ष मात्रक या इकाई है, तो इसका उत्तर है दूरी की। अगला प्रश्न है प्रकाश वर्ष है, तो इसका उत्तर है बी, वह दूरी जो प्रकाश एक वर्ष में तय करता है। अगला प्रश्न है एक पारसेक तारों संबंधी दूरियां मापने का मात्रक है बराबर है, तो इसका उत्तर है तीन दशमलव दो पाँच प्रकाश वर्ष। पारसेक पैरेलेक्टिक सेकेंड का संक्षिप्त रूप है। इसका प्रयोग लंबी खगोलीय दूरी को व्यक्त करने के संदर्भ में होता है। एक पारसेक बराबर तीन गुना दस पर पावर सोलह मीटर, एक प्रकाश वर्ष बराबर नौ दशमलव चार छः गुना दस पर पावर पंद्रह मीटर, अतः एक पारसेक बराबर तीन दशमलव दो छः दो प्रकाश वर्ष। प्रश्न का सन्निकट उत्तर विकल्प बी होगा। अगला प्रश्न है पारसेक मात्रक है, तो इसका उत्तर है दूरी का।
अगला प्रश्न है, माप की कौन सी इकाई को जीरो दशमलव तीन नौ से गुना करने पर इंच प्राप्त होता है? तो इसका उत्तर है सेंटीमीटर। एक सेंटीमीटर बराबर जीरो दशमलव तीन नौ इंच, अतः सेंटीमीटर इकाई में जीरो दशमलव तीन नौ से गुना करने पर इंच प्राप्त होगा। अगला प्रश्न है, छः फीट लंबे व्यक्ति की ऊंचाई नैनोमीटर में कैसे व्यक्त की जाएगी? लगभग तो इसका उत्तर है एक सौ तिरासी गुना दस पर पावर सात नैनोमीटर। अब आइए चलते हैं, इसे विस्तार से समझते हैं। एक नैनोमीटर बराबर दस पर पावर माइनस नौ मीटर, एक फीट बराबर जीरो दशमलव तीन सौ सॉरी जीरो दशमलव तीन जीरो पाँच मीटर, एक फीट बराबर तीस दशमलव पाँच गुना दस पर पावर सात नैनोमीटर और इस प्रकार छः फीट बराबर छः गुने तीस दशमलव पाँच गुने दस पर पावर सात नैनोमीटर, अतः एक सौ तिरासी गुना दस पर पावर सात नैनोमीटर। अगला प्रश्न है, एक नैनोमीटर होता है तो इसका उत्तर है बी अर्थात दस पर पावर माइनस सात सेंटीमीटर। नैनोमीटर मीट्रिक प्रणाली में लंबाई मापन की एक इकाई है जो एक गुना दस पर पावर माइनस नौ मीटर के समतुल्य है। एक नैनोमीटर बराबर एक गुना दस पर पावर माइनस नौ मीटर और एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, अतः दस पर पावर माइनस नाइन मीटर बराबर दस पर पावर दो गुने दस पर पावर माइनस नाइन सेंटीमीटर, अतः दस पर पावर माइनस सात सेंटीमीटर। क्योंकि हम लोग जानते हैं कि जब आधार सेम हो तो पावर गुना पर रहने पर जुटता है, अर्थात दो plus minus nine equal to minus seven, यही यहाँ लिखा गया है। अगला प्रश्न है, एक नैनोमीटर बराबर है तो इसका उत्तर है दस पर पावर माइनस नौ मीटर। नैनोमीटर लंबाई का एक सूक्ष्म मात्रक है, इसे नैनो एन एम संकेत द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। एक नैनोमीटर मीटर का एक अरबवां भाग होता है, इसका मान दस एंगस्ट्रॉम के बराबर होता है, जिसे आप यहाँ देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, एम्पियर मापने की इकाई है तो इसका उत्तर है विद्युत धारा। एम्पियर विद्युत धारा मापने की एक इकाई है। यदि किसी चालक तार में एक एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है तो इसका अर्थ है कि उस तार में प्रति सेकंड छः दशमलव दो पाँच गुना दस पर पावर अट्ठारह इलेक्ट्रॉन एक सिरे से प्रविष्ट होते हैं तथा इतने ही इलेक्ट्रॉन प्रति सेकंड दूसरे सिरे से बाहर निकल जाते हैं। अगला प्रश्न है, मेगावाट बिजली के नापने की इकाई है जो, तो इसका उत्तर है उत्पादित की जाती है।
मेगावाट बिजली के नापने की इकाई है जो विद्युत उत्पादन केंद्र में उत्पन्न की जाती है। एक मेगावाट दस पावर छः अर्थात मिलियन वाट के बराबर होता है। अब अगला प्रश्न है, इसमें आपको मिलान करना है, तो आप लोग प्रश्न को ध्यानपूर्वक देखें और इसके उत्तर को मिलान कर लें। हम लोग डायरेक्ट चलते हैं इसके विश्लेषण पर। त्वरण किसी गतिमान वस्तु के वेग में प्रति एकांक समय अंतराल में होने वाला परिवर्तन है। इसका मात्रक मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है। बल का मात्रक न्यूटन होता है। आवेग का मात्रक न्यूटन सेकेंड होता है। कार्य का मात्रक जूल होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित एसआई यूनिटों में कौन सी सही सुमेलित नहीं है? तो इसका उत्तर है दाब का मात्रक डाइन नहीं होता, ये बिल्कुल गलत है। दाब का एसआई मात्रक पास्कल है। सीजीएस प्रणाली में बल का मात्रक डाइन है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राशि का मात्रक नहीं है? तो इसका उत्तर है सी, विकृति का कोई मात्रक नहीं है। किसी वस्तु की बीमा में आया परिवर्तन या उस वस्तु की मूल बीमा के अनुपात को विकृति कहते हैं। विकृति एक विमाहीन राशि है, अर्थात इसका कोई मात्रक नहीं होता है। अगला प्रश्न भी पुनः आपको मिलान करने वाला है, तो प्रश्न को आप ध्यानपूर्वक देखें और मिलान करें। हम लोग डायरेक्ट चलते हैं इसके विश्लेषण पर। शक्ति का मात्रक जूल प्रति सेकेंड होता है, जिसे वाट कहते हैं। नॉट समुद्री जहाज की गति मापने की इकाई है। नौ संचालन में प्रयुक्त दूरी को नॉटिकल मील में मापते हैं। कैलोरी ऊष्मा की मात्रा मापने की इकाई है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न भी पुनः आपको मिलान करने वाला है, तो प्रश्न को आप लोग ध्यानपूर्वक देखकर मिलान करें और सही उत्तर को यहाँ देख सकते हैं। हम लोग डायरेक्ट चलते हैं इसके विश्लेषण पर। जूल कार्य एवं ऊर्जा का मात्रक है। एम्पियर, वाट, वोल्ट एवं कैलोरी क्रमशः धारा अर्थात एम्पियर धारा, वाट सामर्थ्य, वोल्ट विभवांतर और कैलोरी ऊष्मा के मात्रक हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो इसका उत्तर है पर, डी प्रकाश वर्ष समय का मात्रक की इकाई नहीं बल्कि दूरी की इकाई है।
प्रकाश वर्ष समय की नहीं अपितु दूरी मापन की इकाई है। अंतर्राष्ट्रीय खगोल संघ के अनुसार प्रकाश वर्ष वह दूरी है जो प्रकाश द्वारा निर्वात में एक वर्ष में तय की जाती है। प्रश्नगत अन्य युग्म सुमेलित है। अगला प्रश्न है, एंगस्ट्रॉम इकाई है तो इसका उत्तर है तरंग दैर्घ्य की। तरंग दैर्घ्य का मापन एंगस्ट्रॉम में किया जाता है, अर्थात एक एंगस्ट्रॉम बराबर दस पावर माइनस दस मीटर। अगला प्रश्न है, एक हॉर्स पावर में कितने वाट होते हैं? तो इसका उत्तर है सात सौ छियालीस वाट। किसी कर्ता द्वारा कार्य करने की दर को उसकी शक्ति या सामर्थ्य कहते हैं। शक्ति का मात्रक जूल प्रति सेकेंड होता है, जिसे वाट कहते हैं। एक वाट बराबर एक जूल प्रति सेकेंड और एक अश्व शक्ति बराबर सात सौ छियालीस वाट। अगला प्रश्न है, अगले प्रश्न में आपको मिलान करना है, तो आप लोग प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ें और मिलान करें और यहाँ से उसका सही उत्तर का चयन करें। हम लोग डायरेक्ट चलते हैं इसके विश्लेषण पर। द्रव्य यांत्रिकी के संदर्भ में मैक संख्या किसी माध्यम के सापेक्ष वस्तु के वेग तथा उस माध्यम में ध्वनि की चाल का अनुपात है। अतः मैक उच्च वेग को प्रदर्शित करने हेतु प्रयुक्त होता है। तरंग दैर्घ्य का मापन एंगस्ट्रॉम में किया जाता है, जबकि दाब का मात्रक पास्कल तथा ऊर्जा का मात्रक जूल होता है। जूल ऊर्जा से उसी तरह संबंधित है जैसे पास्कल संबंधित है किससे, तो इसका उत्तर है दबाव से। अगला प्रश्न है, एक माइक्रोन बराबर है, तो इसका उत्तर है सी एक बटा एक हजार मिलीमीटर के। एक माइक्रोन बराबर दस पावर माइनस छः मीटर, अर्थात दस पावर माइनस छः गुने दस पावर तीन मिलीमीटर के। तो इसे इस प्रकार लिख सकते हैं, एक बटा दस पावर तीन मिलीमीटर अर्थात एक बटा एक हजार मिलीमीटर। अगला प्रश्न है, एक माइक्रोन लंबाई प्रदर्शित करता है, तो इसका उत्तर दस पावर माइनस चार सेंटीमीटर की। एक माइक्रोन दस पावर छः सॉरी माइनस छः मीटर लंबाई प्रदर्शित करता है। इसे म्यू से प्रदर्शित करते हैं। एक माइक्रोन बराबर जीरो दशमलव zero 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 एक मीटर अर्थात जीरो दशमलव जीरो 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 एक सेंटीमीटर।
अर्थात एक बटा दस हज़ार सेंटीमीटर, अर्थात एक बटा दस पर पावर चार सेंटीमीटर। इसे हम लोग दस पर पावर माइनस चार सेंटीमीटर में व्यक्त कर सकते हैं। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो इसका उत्तर है सेल्सियस ऊष्मा की इकाई है, ये गलत है। सेल्सियस ताप को मापने का मात्रक है, ऊष्मा का मात्रक कैलोरी होता है। नौ संचालन में प्रयुक्त दूरी को मापने की इकाई समुद्री मील है। शक्ति का मात्रक जूल प्रति सेकेंड होता है, जिसे वाट कहते हैं। एक अश्व शक्ति 746 वाट के समतुल्य होता है। ध्वनि की प्रबलता को डेसिबल मात्रक में मापते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक ऊष्मा की इकाई नहीं है? तो इसका उत्तर है वाट। ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जो पदार्थ के मध्य तापांतर को व्यक्त करती है। ऊष्मा एक स्थान से दूसरे स्थान को स्थानांतरित होती है और यह स्थानांतरण हमेशा अधिक ताप वाले पदार्थ से कम ताप वाले पदार्थ के मध्य होता है। ऊष्मा का मापन calorie, kilo calorie, joule, kilo joule में किया जाता है। वाट शक्ति के मापन के लिए प्रयुक्त की जाती है। वाट बराबर एक जूल प्रति सेकेंड होता है। अगला प्रश्न है, ऊष्मा की इकाई निम्नलिखित में से कौन नहीं है? तो इसका उत्तर है सेंटीग्रेड। ऊष्मा की इकाई सेंटीग्रेड नहीं है बल्कि तापमान की इकाई है। कैलोरी, जूल एवं अर्ग ऊष्मा की इकाई है। ऊष्मा ऊर्जा का एक रूप है। जब ऊर्जा एक पिंड से दूसरे पिंड में तापांतर के कारण स्थानांतरित होती है तब स्थानांतरित होने वाली ऊर्जा ऊष्मा कहलाती है। अगला प्रश्न है, एक किलोमीटर दूरी का तात्पर्य है? तो इसका उत्तर है एक हजार मीटर। दूरी को मापने का एसआई मात्रक मीटर होता है। एक किलोमीटर एक हजार मीटर के बराबर होता है। एक मीटर सौ सेंटीमीटर के बराबर होता है। अगला प्रश्न है, एक पिकोग्राम बराबर होता है? तो इसका उत्तर है दस पर पावर माइनस बारह ग्राम के। द्रव्यमान को मापने की लघु इकाइयाँ मिलीग्राम, माइक्रोग्राम, नैनोग्राम, पिकोग्राम तथा फेमटोग्राम होती है। एक पिकोग्राम बराबर दस पर पावर माइनस बारह ग्राम, एक मिलीग्राम बराबर दस पर पावर माइनस तीन ग्राम, एक माइक्रोग्राम बराबर दस पर पावर माइनस छः ग्राम, एक नैनोग्राम बराबर दस पर पावर माइनस नौ ग्राम और एक फेमटोग्राम बराबर दस पर पावर माइनस पंद्रह ग्राम होता है।
आगे है, पास्कल इकाई है तो इसका उत्तर है दाब की। किसी तल के इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहते हैं। दाब एक अदिश राशि है। दाब का मात्रक न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है, जिसे पास्कल कहते हैं। एक पास्कल बराबर एक न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर है। अगला प्रश्न है, दाब की इकाई क्या है? तो इसका उत्तर है न्यूटन प्रति वर्ग मीटर। किसी तल के इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहते हैं। दाब एक अदिश राशि है। दाब का मात्रक न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है, जिसे पास्कल कहते हैं। अगला प्रश्न है, दाब का मात्रक है तो इसका उत्तर है ई। किलोग्राम बल प्रति वर्ग सेंटीमीटर, जिसे प्रायः किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर से ही निरूपित किया जाता है। दाब की एक अप्रचलित इकाई है। यह एसआई प्रणाली का अंग नहीं है। दाब की वर्तमान में प्रचलित इकाई न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर अर्थात पास्कल है। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिक दबाव अर्थात एटमॉस्फेरिक प्रेशर की इकाई क्या है? तो इसका उत्तर है बार। वायुमंडलीय दाब का गैर एसआई मात्रक बार है, जो 10 पर पावर पाँच न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर के समतुल्य होता है। इसे एसआई मात्रक के रूप में पास्कल द्वारा परिभाषित किया जाता है। एक बार बराबर दस पर पावर पाँच पास्कल। अगला प्रश्न है, एक किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर दाब समतुल्य है तो इसका उत्तर है एक बार के। चूँकि एक डाइन बराबर एक दशमलव जीरो दो गुने दस पर पावर माइनस छः किलोग्राम और एक बार बराबर दस पर पावर छः डाइन प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर, इसलिए डाइन का मान बार के मान में प्रतिस्थापित करने पर एक बार बराबर दस पर पावर छः डाइन प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर, अतः एक दशमलव जीरो दो गुने दस पर पावर माइनस छः गुने दस पर पावर छः किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। इस प्रकार एक दशमलव जीरो दो किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि ये आपस में कट जाएंगे। अब आगे है, निम्नलिखित में से कौन सी अदिश राशि है? तो इसका उत्तर है बी दाब। वे राशियां जिनको व्यक्त करने के लिए दिशा एवं परिमाण दोनों की आवश्यकता होती है सदिश राशियां कहलाती है। उदाहरण बल, वेग, विस्थापन, त्वरण, संवेग आदि। जिन राशियों को व्यक्त करने के लिए केवल परिमाण की आवश्यकता होती है, दिशा की नहीं, उन्हें अदिश राशियां कहते हैं। उदाहरण आयतन, दाब, चाल, दूरी आदि। अगला प्रश्न है, तेल का एक बैरल निम्न में से लगभग कितना होता है? तो इसका उत्तर है एक सौ छप्पन लीटर। पूर्व में तेल की मात्रा बैरल में नापी जाती थी, अब इसे घन मीटर में नापा जाता है। एक बैरल बराबर एक सौ अंठावन दशमलव नौ आठ सात तीन मीटर होता है। वहीं एक बैरल बराबर जीरो दशमलव एक पाँच आठ नौ आठ सात घन मीटर होता है और एक बैरल बराबर गैलन में बयालीस यूएस गैलन होता है और एक बैरल ही यूके गैलन में चौंतीस दशमलव नौ सात दो तीन यूके गैलन होता है। अगला प्रश्न है, लंबाई की न्यूनतम इकाई है तो इसका उत्तर है फर्मी मीटर। एक माइक्रोन बराबर दस पर पावर माइनस छः मीटर, एक नैनोमीटर बराबर दस पर पावर माइनस नौ मीटर, एक एंगस्ट्रॉम बराबर दस पर पावर माइनस दस मीटर, एक फर्मी मीटर बराबर दस पर पावर माइनस पंद्रह मीटर। इस तरह प्रश्नगत विकल्पों में न्यूनतम इकाई फर्मी मीटर है। अगला प्रश्न है जिसमें आपको मिलान करना है, तो आप लोग प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ें और मिलान करें। हम लोग डायरेक्ट चलते हैं इसके विश्लेषण पर। जल प्रवाह की दर को मापने के लिए क्यूबिक फीट प्रति सेकेंड का प्रयोग किया जाता है। कंप्यूटर के संदर्भ में बाइट डिजिटल सूचना की एक इकाई है। रिएक्टर भूकंप की तरंगों की तीव्रता मापने का एक गणितीय पैमाना है। बार दाब की एक इकाई है, यह 100 किलो पास्कल के बराबर होता है। अगला प्रश्न है, क्यूसेक में क्या मापा जाता है? तो इसका उत्तर है सी, जल का बहाव। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन एक वायुमंडल के ओजोन परत की मोटाई नापने वाली इकाई है? तो इसका उत्तर है डॉबसन। वायुमंडल में ओजोन परत की मोटाई डॉबसन में मापी जाती है। एक डॉबसन इकाई मानक ताप और दाब पर 10 माइक्रोमीटर ओजोन परत को व्यक्त करती है। एक डॉबसन इकाई दो दशमलव छः नौ गुने दस पर पावर बीस ओजोन अणु प्रति वर्ग मीटर के समतुल्य होती है। अब है डॉबसन इकाई का प्रयोग किया जाता है किसमें? तो इसका उत्तर है सी, ओजोन परत की मोटाई नापने में। तो ये था आज के वीडियो का आखिरी प्रश्न। यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे Telegram channel bihar gk tricks से इसे ले डाउनलोड कर सकते हैं। और यदि आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, जिससे हम मोटिवेट होते रहें और आप लोगों को वीडियो पहुंचाते रहें। तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।